Welcome back viewers. आज हम लड़ी दक्षता या STRING EFFICIENCY पर न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स को हल करेंगे। ये सभी प्रश्न जो आज हम हल करेंगे ये board of technical education Rajasthan के प्रश्न पत्रों में विगत वर्षों में आए हुए हैं। उसके लिए सबसे पहले हमें एक बार इन सूत्रों को रिवाइज कर लेते हैं कि एक तीन डिस्क इंसुलेटर के लिए जो सेल्फ कैपेसिटेंस है, जो कि दो मेटल लिंक जिसके बीच में डिस्क उपस्थित रहती है से बनता है, का मान कैपिटल सी तथा एयर कैपेसिटेंस या वायु संधारित्र जो बनता है मेटल लिंक और अर्थ टावर के बीच में, उसे हम सी वन से जानते हैं तथा सी वन का मान हम के इंटू सी मानते हैं। तो जो विभिन्न सूत्र होंगे, वी टू बराबर one plus K into V one, V three बराबर one plus three K plus K square into V one और वी बराबर three plus four K plus K square into V one. और जो STRING EFFICIENCY है वो V upon three V three into hundred. अब ये 2019 में आया हुआ प्रश्न है कि एक 33 किलो वोल्ट शिरोपरी संचरण लाइन में तीन इकाई वाली कुचालकों की लड़ी है। यदि कुचालक पिन व भू के मध्य धारिता तथा प्रत्येक कुचालक की स्वधारिता का अनुपात 0.2 है तो ज्ञात कीजिए तीन कुचालकों पर वोल्टता वितरण और लड़ी दक्षता। तो किसी भी प्रश्न को हल करने से पहले हमें ये देखना है कि प्रश्न में हमें क्या-क्या दिया हुआ है तथा हमें क्या निकालना है। उसके पश्चात उससे संबंधित जो सूत्र हैं उन्हें हम नोट कर लें। तो यहाँ हमें दिया हुआ है कि जो लाइन वोल्टेज है वो 33 किलो वोल्ट है। स्मॉल एन जो है, जो कि नंबर ऑफ डिस्क होती है स्ट्रिंग के अंदर, वो 3 है और सी वन अपॉन सी का मान अर्थात के का मान 0.2 दिया हुआ है।
अब हमें निकालना क्या है, V1, V2, V3, अर्थात स्ट्रिंग के अंदर जो वोल्टता वितरण जो है, और चौथी चीज STRING EFICIENCY। अब हम जानते हैं कि V2 बराबर one plus K into V one, V three बराबर one plus three K plus K square into V one और V बराबर three plus four K plus K square into V one. हमें टोटल वोल्टेज दिया हुआ है और K का मान दिया हुआ है, तो ऐसी स्थिति में हमें तीसरी इक्वेशन को काम में लेते हुए या तीसरे सूत्र को काम में लेते हुए V1 का मान ज्ञात कर सकते हैं। और एक बार जब V1 का मान हमें ज्ञात हो जाएगा तो हम V2, V3 का मान आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम जो लाइन वोल्टेज दी है उसको हम फेज वोल्टेज में कन्वर्ट करेंगे। तो V बराबर V L by root three, तो वो nineteen point zero five two kilo volt. अब जो प्रदर्शित सूत्र है इस स्लाइड में, उसमें V और K का मान रखने पर हमें V1 four point nine six one K V प्राप्त होगा। अब V2 बराबर one plus K into V one, तो यहाँ पर आपने V1 निकाल लिया है, K का मान आपको दिया हुआ है, तो हमें V2 five point nine five three kilo volt प्राप्त होगा। अर्थात हमारे पास अब कुल वोल्टता V आ गई, V1 आ गया, V2 आ गया, तो हम V3 को आसानी से निकाल सकते हैं। तो V बराबर V1 plus V2 plus V three सूत्र को उपयोग में लेते हुए हम इसे हल कर लेंगे। तो V3 का मान हमारा है eight point one three eight kilo volt आया। STRING EFICIENCY V upon N into V three into hundred, V का मान उन्नीस पॉइंट जीरो पाँच दो, एन थ्री है और we three का मान हमने eight point one three eight निकाला है। इससे हमारी STRING EFICIENCY या लड़ी दक्षता अठहत्तर पॉइंट जीरो चार प्रतिशत प्राप्त हुई है। दूसरा प्रश्न जो 2017 के एग्जाम में आया है कि एक लड़ी प्रकार के विद्युत रोधक में तीन समरूप इकाई है, प्रत्येक इकाई का स्वधारिता सी फैरेड, प्रत्येक संयोजक पिन तथा भू के मध्य धारिता 0.1 सी फैरेड है। प्रति इकाई अधिकतम सह वोल्टता 20 किलो वोल्ट है। लड़ी पर वोल्ट, वोल्टता वितरण तथा लड़ी दक्षता ज्ञात कीजिए। यहाँ हमें क्या दिया हुआ है, एक तो स्मॉल एन बराबर थ्री दे रखा है, तीन यूनिट है, और जो के का मान है वो zero point one C upon C अर्थात 0.1 दे रखा है।
तीसरी चीज जो दे रखी है वो है कि जो डिस्क के अक्रॉस, किसी भी डिस्क के अक्रॉस अधिकतम वोल्टता 20 किलोवोल्ट हो सकती है। जैसा कि हमने सूत्र स्थापित करते हुए देखा था कि सबसे अधिक वोल्टता कंडक्टर के या चालक के निकटतम जो डिस्क रहती है उस पर आरोपित होती है या वहाँ डिस्ट्रीब्यूट होती है। तो 20 किलो वोल्ट हमें V3 का मान दिया हुआ है, क्योंकि यहाँ थ्री, थ्री डिस्क यूनिट है तो ये V3 का मान होगा। अब प्रश्न में दिया हुआ है n बराबर थ्री, सी वन बराबर जीरो पॉइंट वन सी, तो जो सी वन बराबर के सिक्स से जब हम इसको कंपेयर करेंगे तो के का मान जीरो पॉइंट वन। अधिकतम वोल्टता का मान 20 किलो वोल्ट दे रखा है। हम जानते हैं कि अधिकतम वोल्टता चालक के निकटतम डिस्क या इकाई पर होती है, अर्थात V3 बराबर बीस किलो वोल्ट। अब V3 बराबर V one into one plus three K plus K square होता है। हमें के का मान दिया हुआ है, V3 का मान दिया हुआ है, तो V1 का मान हमें आसानी से प्राप्त हो जाएगा और उसका मान 15.267 किलो वोल्ट प्राप्त होता है। अब जब एक बार V1 का मान प्राप्त हो गया तो हम V2 का मान आसानी से और V3 का मान आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। V2 बराबर one plus K into V one, इससे sixteen point seven nine three kilo volt. अब V बराबर V one plus V two plus V three होता है, तो V बराबर मान आ गया fifty two point zero six kilo volt, बावन पॉइंट जीरो छः किलो वोल्ट। अब string efficiency V upon N into V three into hundred, V N और we three के मान रखने पर हमें लड़ी दक्षता छियासी पॉइंट सात सात प्रतिशत या eighty six point seven seven percent प्राप्त हुई है। अब ये जो न्यूमेरिकल प्रॉब्लम है ये 2017 के स्पेशल एग्जाम में आई हुई है। एक त्रिकलीय संचरण लाइन को तीन डिस्क विद्युत रोधक से संयोजित किया गया है। मध्य यूनिट एवं चालक तार के पास वाली डिस्क के पार्श्व में वोल्टता क्रमशः 11 केवी व 15 केवी है। लाइन की वोल्टता एवं लड़ी दक्षता ज्ञात कीजिए। A three-phase transmission line is being connected by three disc insulator. The potential across middle disc and disc near conductor is 11 kilovolt and 15 kilovolt respectively. Find line voltage and string efficiency.
तो प्रश्न में क्या दिया हुआ है? स्मॉल एन बराबर थ्री, जो V2 है यानी मध्य यूनिट जो है उसके अक्रॉस वोल्टेज होता है V2, वो 11 केवी दे रखा है। और चालक के पास जो निकटतम कंडक्टर है, जो डिस्क है, चालक या कंडक्टर के पास जो निकटतम डिस्क है जो कि V3, उसके अक्रॉस वोल्टेज होगा V3, उसका मान 15 केवी दे रखा है। अब हमें निकालना है लाइन वोल्टेज और STRING EFFICIENCY। हम जानते हैं कि V2 बराबर one plus K into V one, V three बराबर one plus three K plus K square into V one और V बराबर three plus four K plus K square into V one. V two और we to we three के मान दिए हुए हैं, तो ऐसी स्थिति में हम V2 और V3 के फॉर्मूले काम में लेंगे। V2 बराबर one plus K into V one, इसमें V2 का मान रखने पर तथा V3 बराबर one plus three K plus K square into V one में we to we three का मान हमने रख दिया। उसके बाद दोनों इक्वेशन को हमने रेशो ले लिया, तो ग्यारह बटा पंद्रह बराबर one plus K into V one upon one plus three K plus K square into V one. V one इसमें से कैंसिल आउट हो जाएंगे तो हमें एक के के अंदर क्वाड्रेटिक इक्वेशन प्राप्त होगी। इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को हम हल करके के का मान निकाल सकते हैं। तो हमें के के दो मान प्राप्त होंगे, जिसमें एक धनात्मक और एक ऋणात्मक। तो ऋणात्मक मान संभव नहीं है, इसलिए उसे छोड़ते हुए हम धनात्मक मान को लेकर आगे चलेंगे। तो k का मान हो गया 0.2। अब हम जानते हैं कि V1 V जो है V upon three plus four K plus K square बराबर V two upon one plus K होता है, क्योंकि ये दोनों ही V1 के मान है, इसलिए इनको दोनों को बराबर कर सकते हैं। अब ऐसी स्थिति में जो V बराबर हो जाएगा three plus four K plus K square into V two upon one plus K. अब इस सूत्र में K और V2 का मान रखने पर हमें V का मान प्राप्त हो जाएगा और वो V का मान 35.2 किलो वोल्ट है। ये हमें प्राप्त जो हुआ है ये है फेज वोल्टेज। इसे हमें लाइन वोल्टेज में कन्वर्ट करने के लिए रूट थ्री से गुणा करना पड़ेगा। अब STRING EFFICIENCY V upon N V three into hundred, जो हम मान रखेंगे V, N और we three का, तो V का मान है 35.2 एन का मान है थ्री और वी थ्री का मान है पंद्रह। तो ये जो रखेंगे तो उससे हमें प्राप्त होगा कि लड़ी दक्षता या STRING EFFICIENCY 78.22% है। तो आज हमने जो लड़ी दक्षता के ऊपर board of technical education Rajasthan Jodhpur में के विगत वर्षों के विगत वर्षों में आए हुए कुछ सवालों का हल किया है। आप इसकी और प्रैक्टिस करें। तो जैसा कि आपने इन तीनों प्रश्नों में देखा कि मूल रूप में जो सवाल है उनमें समान सूत्र ही काम में आते हैं। तो एक बार यदि हमें सूत्र ध्यान में रहते हैं तो उनके बाद इन प्रश्नों को हल करना या इस टॉपिक से संबंधित प्रश्नों को हल करना अत्यधिक आसान होगा। हमें याद रखना है कि जो कंडक्टर के नियरेस्ट डिस्क होती है उस पर अधिकतम वोल्टता आती है और जो क्रॉस आर्म के सबसे पास होती है उसके क्रॉस सबसे कम, तथा we to बराबर one plus K into V one, V three बराबर one plus three K plus K square into V one और कैपिटल वी जो टोटल वोल्टेज है वो three plus four K plus K square into V one तथा STRING EFFICIENCY या लड़ी दक्षता जो है capital V upon small N into V three into hundred, जहाँ पे वी लड़ी के अक्रॉस कुल वोल्टता है, एन लड़ी में डिस्क की संख्या है तथा वी थ्री जो है वो चालक के निकटतम जो डिस्क है उसके अक्रॉस वोल्टता है। धन्यवाद।